Hello friends, eduteria bihar si mains practice set number 3 है ये। टेलीग्राम लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, जिन किन्हीं को भी PDF की ज़रूरत है आप वहां से देख लें।
आज का जो पहला क्वेश्चन है वह है, एक पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। ये दिया गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना में, पांचवी पंचवर्षीय, आंसर डी। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक भारत में निम्न कृषि उत्पादकता का कारण नहीं है? कारण पूछ रहा है, तो जोत का बड़ा आकार, जोत का बड़ा आकार, आंसर सी। अगला क्वेश्चन है 3 नंबर, पीएलआई योजना का उद्देश्य क्या है? पीएलआई योजना का उद्देश्य क्या है? भारत को वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला का अभिन्न हिस्सा बनना, सी आंसर। 4 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक महारत्न कंपनी है? महारत्न कंपनी जो है power grid corporation of India, A answer. 5 number question है, मानव विकास सूचकांक किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? यह किया जाता है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, बी आंसर। अगला क्वेश्चन है 6 नंबर, निम्नलिखित में से कौन एक रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है? वित्त आयोग का गठन, वित्त आयोग का गठन, डी आंसर। 7 नंबर क्वेश्चन है, भूरेलाल समिति का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से था? भूरेलाल, इसका संबंध जो था मोटर वाहन कार, सी आंसर। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन नंबर 8 है, निम्नलिखित में से एक विश्व बैंक का भाग नहीं है? एक पक्षीय निवेश गारंटी संस्था, सी आंसर। 9 नंबर क्वेश्चन है, स्मार्ट शहर मिशन योजना के तहत बिहार में चुने गए नगरों की संख्या कितनी है? 4 है, ए आंसर। अगला क्वेश्चन है 10 नंबर, 2011 की जनगणना के रिपोर्ट के अनुसार भारत में लिंगानुपात कितना है? 943, डी आंसर। अगला क्वेश्चन है, एक माइक्रोन का मान होता है, एक माइक्रोन का मान होता है ten to the power minus six M, A answer. अगला क्वेश्चन है 12 नंबर, नींबू निचोड़ने की मशीन किस श्रेणी का उत्तोलक है? ये जो है द्वितीय श्रेणी का है, द्वितीय श्रेणी, इसलिए इसका आंसर बी हो जाएगा। 13 नंबर क्वेश्चन है, मिलाना है, सही सुमेलित करना है, इसका हो जाएगा सितार का होगा यांत्रिक ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा और माइक्रोफोन का होगा ध्वनि ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा, माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा, लाउडस्पीकर विद्युत ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा और डायनेमो, डायनेमो का हो जाएगा यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा। इस प्रकार इसका आंसर डी हो जाता है। तीन दो चार एक। चौदह नंबर क्वेश्चन है, चौदह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असत्य कथन की पहचान करें। असत्य कथन की पहचान करें तो अधिक प्रकाश में आइरिस फैलकर बड़ा हो जाता है, इसलिए इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? गलत कथन बोल रहा है। तो ये जो है, जब एक धारावाही चालक को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस पर कोई बल नहीं पड़ता है, उस पर कोई बल नहीं पड़ता है, इसलिए इसका आंसर बी हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, वनस्पति तेल में कृत्रिम घी बनने में उत्प्रेरक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? इसमें प्रयोग किया जाता है निकेल का, इस, इसलिए इसका आंसर बी हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, दाब, बल और क्षेत्रफल में क्या संबंध है? इसका जो है दाब is equal to बल बाय क्षेत्रफल होता है, ये बी आंसर होगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक होता है? Isoprene, D answer. फिनॉल का उपयोग मुख्यतः किस कार्य हेतु किया जाता है? जीवाणुनाशक, ए आंसर। प्याज में, प्याज एवं लहसुन में गंध का कारक है, गंध का कारक पोटेशियम है, सी आंसर। अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर, कीटभक्षी पौधे उगते हैं जहाँ पर डैश की कमी होती है, नाइट्रोजन की कमी होती है। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? स्लाई, स्लाइडेन और स्वान ने, सी आंसर। तेईस नंबर क्वेश्चन है, गुणसूत्रों में पाए जाने वाले आनुवांशिक पदार्थ को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है जीनोन, जीनोम, बी आंसर। अगला क्वेश्चन चौबीस नंबर, निम्नलिखित में से किस शैवाल का उपयोग आयोडीन बनाने हेतु किया जाता है? लेमिनेरिया, सी आंसर, लेमिनेरिया। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, गन्ने में लाल अपक्षय नामक रोग किस कारण से होता है? कवक से होता है, सी आंसर। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन बीजों को सुसुप्ता व्यवस्था में रखता है? यह रखता है Abscisic, abscisic, B answer abscisic. सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, अठारह सौ उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में घटित भोपाल गैस कांड में किस गैस का रिसाव हुआ था? यहाँ पे हुआ था ethyl sorry methyl isocyanate, methyl isocyanate, A answer. निम्नलिखित में से किस संघ के जीवों की देह गुहा हीमोसिल कहलाती है? Arthropoda, D answer. अगला क्वेश्चन है उनतीस नंबर, लाल रक्त कण के संबंध में असत्य कथन की पहचान करें। इसमें जो है आरबीसी की संख्या हेमोग्लोबिन द्वारा ज्ञात की जाती है, इस प्रकार इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तीस नंबर, इसमें सुमेलित करना है। डेंगू ज्वर का हो जाएगा अरबों वायरस, डेंगू ज्वर अरबों वायरस, इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा मिक्सो वायरस और खसरा, खसरा का हो जाएगा मोरबिली वायरस, मोरबिली वायरस और चेचक का हो जाएगा वेरियोला वायरस। इस प्रकार इसका आंसर बी होता है दो तीन चार एक। अगला क्वेश्चन है इकतीस नंबर, इकतीस नंबर क्वेश्चन है, पौधों में स्रावित होने वाला वह हार्मोन जिसके कारण उनका, उसका तना सूरज की रोशनी की ओर झुकता है और कहलाता है, झुकता है कहलाता है, यह कहलाता है ऑक्सिन, ए ऑक्सिन कहलाता है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हड्डियों एवं दांतों को दृढ़ता प्रदान करता है? Phosphorus, phosphorus, C answer. Glucose अणु का लाइकोलिसिस, लाइकोलिसिस में विघटन के फलस्वरूप क्या प्राप्त होता है? प्राप्त होता है पायरुविक, पायरुविक अम्ल, डी आंसर। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक गाय की देसी नस्ल नहीं है? Hol, hols, Holstein Friesian, Holstein Friesian, D answer. पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना कहाँ की गई थी? करनाल में, बी आंसर। निम्नलिखित में से कौन एक मछली की प्रजाति है? मछली की प्रजाति है sea horse, D answer. Hot spot की अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? Norman Myers, C answer, Norman, Norman Myers.
अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, वियना कन्वेंशन का संबंध किससे है? ओजोन परत संरक्षण, ओजोन परत संरक्षण, ए आंसर। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, खट्टे स्वाद के लिए कोशिका जीभ के किस भाग में होती है? यह होता है पाश्च, बी आंसर। निम्नलिखित में से कौन एक जैव प्रदूषक है? Anthrax virus, anthrax virus, D answer. मिलान करना है, इसमें जो है पहला का हो जाएगा केंद्रीय गन्ना अनुसंधान कोयम्बटूर है, और औषधि केंद्रीय अनुसंधान के अनुसंधान संस्थान लखनऊ, राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जमशेदपुर, केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान चेन्नई। इस प्रकार इसका आंसर बी हो जाता है, तीन दो एक चार। अगला क्वेश्चन है बयालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन कलिंग पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ये असत्य है, बाकी सभी सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर, राष्ट्रीय विधि दिवस कब मनाया जाता है? छब्बीस नवंबर, बी आंसर। विश्व का सबसे ऊंचा झरना किस देश में स्थित है? यह है वेनेजुएला, सी आंसर। सुमेलित करना है, नॉर्वे हो जाएगा ऑल्सो ओस्लो, और ग्रीन ग्रीनलैंड का हो जाएगा नुक, और बेलीज एक वेलमोपैन, और रवांडा, रवांडा का हो जाएगा किगाली, किगाली। इस प्रकार इसका आंसर ए हो जाएगा दो चार एक तीन, दो चार एक तीन। अगला क्वेश्चन है छियालीस नंबर, संविधान सभा में किसके द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव पे, पेश किया गया? उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू, बी आंसर। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में पहली बार कब संशोधन किया गया था? उन्नीस सौ छिहत्तर में, इसलिए इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अड़तालीस नंबर, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का प्रावधान किस देश से लिया गया है? यह लिया गया दक्षिण अफ्रीका, डी आंसर। उनचास नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसूची एवं संबंधित विषय का कौन सा जोड़ा बेमेल है? बेमेल जोड़ा को चुनना है। इसमें जो है नौवीं अनुसूची दल बदल संबंधी प्रावधान ये गलत है, बाकी सभी सत्य सत्य है। पचास नंबर क्वेश्चन है, चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से हटाकर इसे संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया है? यह रखा गया है तीन सौ ए।
B answer. इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के विधायी शक्तियों के अंतर्गत प्राप्त है? प्राप्त है संसद से संयुक्त अधिवेशन का आह्वान करना। B answer. भारत का संवैधानिक संवैधानिक प्रधान कौन होता है? यह होता है राष्ट्रपति। B answer. मंत्रिमंडल का निर्माण इनमें इनसे मिलकर होता है। प्रधानमंत्री कैबिनेट मंत्री से मिलकर होता है। सी आंसर। चौवन नंबर क्वेश्चन है, आपातकाल की घोषणा लागू होने पर संसद लोकसभा के कार्यकाल को एक बार में अधिकतम कितने समय की वृद्धि कर सकती है? एक वर्ष का। ए आंसर। अगला क्वेश्चन है पचपन नंबर, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा का कार्यकाल कितना होता है? ये होता है छः से पैंसठ, छः से पैंसठ। सी आंसर। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, Bloomberg Bloomberg billionaire billionaires index 2022 के अनुसार एशिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन बने हैं? Gautam Adani, Gautam Adani. C answer. गणतंत्र दिवस परेड 2022 में किस राज्य की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में चुना गया है? उत्तर प्रदेश। D answer. विधानसभा में धन विधेयक पेश करने हेतु किसकी पूर्ण अनुमति आवश्यक है? राज्यपाल। D answer. अगला क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? बाईस। B answer. भारत में सर्वप्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई थी? चेन्नई। D answer. नवपाषाण काल में चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य किस स्थल से प्राप्त हुआ है? कोल्डी हवा। C answer. निम्नलिखित में से हड़प्पाकालीन नगर एवं नदियों का कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? आलमगीरपुर, धगधड़, ये सही नहीं है। आलमगीरपुर, धगधड़ सही नहीं है। D answer. अगला क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त द्वारा चलाए गए सोने के सिक्कों सिक्के सिक्कों में सर्वाधिक लोकप्रिय कौन था? सर्वाधिक लोकप्रिय गरुड़ था। C answer. अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौंसठ, दसराज दसराज युद्ध का वर्णन ऋग्वेद के किस मंडल में है? सातवें। C answer. पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, इसको सुमेलित करना है। देवराय प्रथम, देवराय प्रथम संगम और नरसिंह सत सतलु नरसिंह सालुव।
सीधा सीधा है, कृष्णदेव राय तुलुव, तिरुमल, अराविडो वंश। इस प्रकार इसका आंसर हो जाता है ए, एक दो तीन चार। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, फ्रांसीसियों की पहली कोठी भारत में कहाँ खोली गई थी? सूरत, ए आंसर। निम्न में से किसने कहा था कांग्रेस क्षय रोग से मरने वाली है? अरविंद घोष, ए आंसर। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, किस वायसराय ने भारत में वित्तीय वित्तीय विकेंद्रीकरण की नीति की शुरुआत की है? यह किया है Lord Mayo, Lord Mayo, D C answer. उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, प्रसिद्ध आदिवासी विद्रोह नेतृत्वकर्ता का कौन सा जोड़ा बेमेल है? इसमें जो रामोसी विद्रोह, राजा तीरथ सिंह, ये गलत है, बेमेल है, बाकी सभी सही है। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने एक सामंतवादी प्रक्रिया माना है, प्रतिक्रिया माना है? सामंतवादी प्रतिक्रिया माना है के मालसेन, के मालसेन, डी आंसर। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य असत्य कथन को पहचानना है? प्रार्थना समाज का एक मुख्य उद्देश्य जाति प्रथा का समर्थन करना था, यही कथन असत्य है, बाकी सभी सत्य है। सी नंबर आंसर होगा इसका। बहत्तर नंबर क्वेश्चन, रॉलेट एक्ट को भारत में कब लागू किया गया? आठ मार्च उन्नीस सौ उन्नीस, आठ मार्च उन्नीस सौ उन्नीस, ए आंसर। गोदावरी नदी के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? इसकी कुल लंबाई चौदह सौ सत्तर किलोमीटर है, यही असत्य है, बाकी सभी सत्य है। बी आंसर। बोडो चिल्ला क्या है? बोडो चिल्ला असम में असम में ग्रीष्मकाल में ग्रीष्मकाल में आने वाला तूफान है, सी आंसर। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, सुमेल इसमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है? तो पिछोला झील, पिछोला झील उत्तराखंड, ये सही नहीं है, बाकी सभी सही है। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, सूची को सुमेलित करना है। कोयला का हो जाएगा तलचर, सोना, हट्टी, तांबा, बालाघाट और बॉक्साइड कोडरमा। इस प्रकार इसका आंसर बी हो जाएगा, बी। चार एक दो तीन। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, वर्ष 2021 हेतु व्यास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? यह किया गया है असगर वजाहत, वजाहत, सी आंसर। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक मुक्त व्यापार क्षेत्र वाला भारतीय बंदरगाह है? दीनदयाल बंदरगाह, डी आंसर।
उनासी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है सतलज परियोजना सतलज नदी, ये सही नहीं है, बाकी सभी सही है, बाकी सभी सही है, सी नंबर सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है अस्सी नंबर, मिलान करना है, इसका आंसर हो जाएगा, इसका जो है Betla national park, Betla national park Jharkhand, Dudhwa राष्ट्रीय पार्क उत्तराखंड, वेदांतगल पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु और सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान। इस प्रकार इसका आंसर ए हो जाता है, दो तीन एक चार। अब मैथ आ गया दोस्तों, मैं सिर्फ इसमें आंसर बताऊंगी, आप लोग चेक कर लेना। इक्यासी का डी, बेरासी का बी, तेरासी, तेरासी का डी, चौरासी, चौरासी सी, चौरासी सी, पचासी, पचासी डी, छियासी, छियासी का हो जाएगा छियासी ए, सतासी डी, सतासी डी, अठासी डी, नवासी बी, नवासी बी, नब्बे, नब्बे डी, इक्यानवे ए, बिरानवे सी, तिरानवे ए, चौरानवे ए, चौरानवे ए, पंचानवे सी, छियानवे, छियानवे सी, संतानवे ए, अंठानवे सी, निन्यानवे D, hundred B. Thanks friends, आप लोग जो है लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। और चैनल यदि इस तरह का अच्छा लग रहा है आप लोगों को तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। Thanks friends, जय हिंद दोस्तों।